आज मैं कराने जा रहा हूं आपको राज्य विधानमंडल और राज्य कार्यपालिका के बारे में बहुत ही संक्षिप्त में। ये जो विधानमंडल है इसको कहा जाता है इंग्लिश में लेजिस्लेचर, और जो ये कार्यपालिका है इसको कहते हैं एग्जीक्यूटिव। और जैसे मैंने नीचे की तरफ भी लिख रखा है कि ये केवल एक परिचय भर है, ताकि जब हम विस्तार से इसके बारे में पढ़ेंगे तो आप इसे अच्छे से समझ पाए कि क्या तात्पर्य होता है विधानमंडल और कार्यपालिका का। जैसे सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं इस पर जाने से पहले कि लोकतंत्र जो है इसके चार अंग का उल्लेख मिलता है, यानी कि फोर ऑर्गन्स ऑफ डेमोक्रेसी। इसके अंतर्गत जो है ये आते हैं। सबसे पहले तो दे रखा है विधायिका। विधायिका इसको लेजिस्लेचर के नाम से भी जाना जाता है। इसका काम क्या होता है? विधायिका का काम होता है कानून बनाना। तो जो हम कानून देखते हैं, जैसे मान लीजिए कृषि कानून है जिसको लेकर हाल ही में चर्चा चल रही है, तो ये कृषि कानून जो है इसका निर्माण कहाँ से हुआ? इसका निर्माण जो है वो हमारे यहाँ संसद में हुआ। तो ये जो संसद है या पार्लियामेंट है इसका काम है कानून बनाना। और विधायिका जो है राज्य के अंदर अगर हम कहेंगे तो वो राज्य विधानमंडल कहलाता है। इसके बाद दूसरा अंग जो है ये कहलाता है कार्यपालिका, जिसको एग्जीक्यूटिव भी कहते हैं। कार्यपालिका या एग्जीक्यूटिव का काम क्या होता है? कार्यपालिका या एग्जीक्यूटिव का काम होता है कि जो कानून बने हैं विधायिका के द्वारा उन कानूनों को लागू करना। तो एक प्रकार से जो एग्जीक्यूटिव आर्म होता है, अर्थात जो किसी कार्य को पूरा करने के लिए उपयोग में लाया जाता है, वो कार्यपालिका कहते हैं। इसे आम भाषा में आप सरकार कह सकते हैं, जैसे हमारे प्राइम मिनिस्टर है, और इसके अलावा ये जो आईएएस ऑफिसर्स हैं ये सारे के सारे जो हैं एग्जीक्यूटिव के हिस्से कहलाएंगे, क्योंकि इनका काम है बनाए गए कानून को लागू करना। तीसरा हिस्सा जो है वो आता है हमारे यहाँ न्यायपालिका। न्यायपालिका या जुडिशरी का काम क्या है? उसका काम है कि कानून का पालन करवाना, और यदि कहीं कानून का पालन नहीं हो रहा तो उसको लागू कराने के लिए निर्देश जारी करना। तो ये तीसरी चीज जो है न्यायपालिका। और जो चौथा अंग कहलाता है न्यायपालिका का, उसे कहते हैं मीडिया, या इसे कहा जाता है प्रेस। जैसे एसएससी के एग्जाम में क्वेश्चन आया कि हमारे किसी भी लोकतंत्र का जो चौथा अंग है या फोर्थ पिलर है वो किसे कहते हैं, तो प्रेस को कहते हैं, क्योंकि प्रेस के माध्यम से ही जनता जो है वो कार्यपालिका एग्जीक्यूटिव और विधायिका, इन सब के बारे में जानकारी प्राप्त करती है। इसके अलावा जैसे हम केंद्र में पढ़ते हैं संसद या पार्लियामेंट, तो जैसे ऊपर की तरफ लिखा हुआ है ये हो गया पार्लियामेंट, इसी को हिंदी में संसद कहते हैं। संसद के हिस्से क्या हैं? तो यदि हम संसद के हिस्सों की बात करेंगे तो हम पाएंगे कि संसद जो है इसमें एक तो सदन है, जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि एक तो मैंने यहाँ पर सदन दिखाया, और एक हिस्सा संसद का वह कहलाता है राष्ट्रपति, जैसे वर्तमान में रामनाथ कोविंद जी है। तो यूपीपीसीएस में क्वेश्चन आया कि संसद के कितने हिस्से होते हैं, और चार, उसमें चार ऑप्शन आए, विकल्प आए। तो हमारा आंसर होगा एक तो सदन और एक राष्ट्रपति, उसे कहते हैं हम पार्लियामेंट। और जो सदन है, इस सदन के क्या-क्या हिस्से हैं वो भी देख लेते हैं। सदन का एक हिस्सा तो राज्यसभा कहलाता है और दूसरा हिस्सा जो है वो कहलाता है लोकसभा, जैसे यहाँ पर देख रहे हैं। राज्यसभा जो होता है इसे कहते हैं उच्च सदन, और जो लोकसभा होती है इसे कहा जाता है निम्न सदन, या फिर इसे लोअर हाउस के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका तात्पर्य ये हो गया कि जो व्यवस्था हमारे यहाँ केंद्र में है वही राज्यों के अंदर भी है, इसलिए मैं इस चीज़ को समझा रहा हूँ आपको। इसके अलावा ये जो राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य हैं वह क्या कहलाते हैं? तो राज्यसभा का सदस्य वह एमपी और हिंदी में सांसद, और जो लोकसभा है उसका सदस्य भी इंग्लिश में एमपी, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, और हिंदी में सांसद के नाम से जाना जाता है। अब देख लेते हैं राज्य विधानमंडल या State Legislature. जैसे आपने अभी पढ़ा था कि जो केंद्र में स्थिति है वही स्थिति जो है वो राज्य के अंदर भी लगभग वैसी ही है। क्या? तो राज्य विधानमंडल जो है इसके हिस्से क्या होंगे? जैसे आपने ऊपर पढ़ा था तो वैसे ही इसके अंदर, यानी कि इसमें सदन होगा और वहां तो राष्ट्रपति थे, यहां पर कौन होगा? यहां पर होंगे महामहिम राज्यपाल या गवर्नर। तो जो State Legislature होते हैं उसके भी ये दो हिस्से होते हैं। और जो ये सदन है, अब इस सदन के फिर दो हिस्से हो गए, जैसे आपने केंद्र में पढ़ा तो एक हिस्सा तो विधानसभा कहलाता है और दूसरा हिस्सा जो है उसे कहते हैं विधान परिषद। अब ये जो दोनों के दोनों शब्द हैं, विधानसभा और विधान परिषद, इन्हें इनके जो सदस्य हैं, इनके सदस्य जो हैं वह कहलाते हैं, जैसे विधानसभा का सदस्य एमएलए कहलाता है और विधानसभा को इंग्लिश में क्या कहते हैं, लेजिस्लेटिव असेंबली। वैसे ही और हिंदी में जो इनके सदस्य हैं उनको कहते हैं विधायक।
इसके अलावा ये जो विधान परिषद है इसे इंग्लिश में कहते हैं लेजिस्लेटिव काउंसिल, इसीलिए इसके सदस्य को कहा जाता है MLC, member of legislative council. लेकिन हिंदी में जो शब्द है वह इसके लिए क्या उपयुक्त होता है? विधायक। तो आपने ये देखा कि जो हमारी संसद है उसमें तो इंग्लिश में एमपी और हिंदी में सांसद, चाहे राज्यसभा का हो चाहे लोकसभा का हो, लेकिन हमारे यहाँ राज्यों के अंदर क्या है, वो सदस्य जो है इंग्लिश में अलग और हिंदी में एक ही नाम से जाना जाता है। अब आ गया कार्यपालिका, जिसके बारे में अभी हमने चर्चा करी कि विधायिका तो हमने देख लिया विधायिका क्या अंग होते हैं, अब है कार्यपालिका या इसी को कहा जाता है एग्जीक्यूटिव। और जैसे कि नाम सजेस्ट करता है, एग्जीक्यूटिव क्या होता है? जो किसी भी काम को पूरा करता है उसको एग्जीक्यूटिव कहते हैं। तो जो कानून विधायिका ने बनाया है उसको लागू कराने वाले, इसका अर्थ है व्यक्तियों के उस समूह से है जो नीति नियमों और कायदे कानूनों को लागू करते हैं। कायदे कानून कौन बनाता है? कायदे कानून जो है वो बनाती है हमारी पार्लियामेंट। तो पार्लियामेंट के बनाए गए कानून को लागू कराने वाली जो संस्था है वह कहलाती है हमारी एग्जीक्यूटिव। आम भाषा में अगर हम इसको कहें तो हम कह सकते हैं कि जो सरकार है, जो सरल भाषा में सरकार हम कहते हैं, उसी को कार्यपालिका ही कहा जाता है। तो वो सरकार केंद्र में भी हो सकती है और वह सरकार जो है वो कहाँ पर भी हो सकती है, वह राज्य में भी हो सकती है। तो केंद्र में और राज्य में कार्यपालिका के क्या-क्या अंग हैं वह देख लेते हैं। इससे संबंधित क्वेश्चन जो है वो आया था यूपी एसआई के अंदर, सब इंस्पेक्टर का जो एग्जाम है उसके अंदर इससे संबंधित सवाल आया। तो जरा इनके देख लेते हैं केंद्र में और राज्यों के अंदर इनके क्या वर्गीकरण है। तो जो केंद्र है, केंद्र के अंदर तो ये हिस्से हैं, एक तो हो गए हमारे राष्ट्रपति, ये दूसरे हो गए उपराष्ट्रपति, फिर तीसरे नंबर पे है प्रधानमंत्री, याद रखना है आप लोगों को, और चौथे नंबर पर मंत्रिपरिषद या फिर कैबिनेट या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, और पांचवें नंबर पे है महान्यायवादी, इनको कहा जाता है अटॉर्नी जनरल, जो भारत सरकार के प्रथम विधि अधिकारी, अटॉर्नी जनरल कहते हैं महान्यायवादी को, तो ये भारत सरकार के प्रथम विधि अधिकारी के नाम से जाने जाते हैं। इसके अलावा राज्यों के अंदर कौन-कौन है, तो राज्य के अंदर राष्ट्रपति के तुल्य होते हैं राज्यपाल, तो यह गवर्नर महोदय आ गए, और दूसरे मुख्यमंत्री, तीसरे मुख्यमंत्री की अध्यक्षता वाली मंत्रिपरिषद या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, और चौथे नंबर पे है महाधिवक्ता। ये जो महाधिवक्ता है इन्हें कहा जाता है एडवोकेट जनरल। जैसे केंद्र में तो कहते हैं अटॉर्नी जनरल, इनको कहा जाता है एडवोकेट जनरल के नाम से।
अब इसके बाद जैसे अब आप लोगों ने विधानमंडल पढ़ा, तो विधानमंडल को में हमने पढ़ा था कि विधानसभा और विधान परिषद दो हिस्से होते हैं विधानमंडल के, विधानसभा और विधान परिषद, ये दो हिस्से थे जो हम लोगों ने पढ़े थे। अब देखते हैं यहाँ पर वो किन किन राज्यों के अंदर ये दोहरी विधायिका है हमारे यहाँ और बाकी सब में एकल विधायिका है। तो भारत सर, भारत के अंदर जो संविधान है उसमें दोहरी सरकार की व्यवस्था, एक तो केंद्र में जिसका मुखिया होता है प्रधानमंत्री, और दूसरी होती है विभिन्न राज्यों के अंदर। जैसे प्रत्येक राज्य में बनते हैं मुख्यमंत्री और उनकी, उनके द्वारा ही मंत्रिपरिषद की सलाह से पूरा कार्यपालिका का संचालन किया जाता है। केंद्र में नाम मात्र का कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है? आपने अभी पढ़ा था कि कार्यपालिका के जो मुखिया होते हैं वो केंद्र में तो होते हैं राष्ट्रपति, और राज्य के अंदर कौन होते हैं? वह होते हैं राज्यपाल। हालांकि ये केवल नाम मात्र को ही मुखिया है, क्योंकि भारत में कैसी व्यवस्था है? भारत में संसदीय प्रकार की व्यवस्था है, और संसदीय व्यवस्था के अंदर वास्तविक अर्थ में जो अधिकार होता है वो प्रधानमंत्री के पास में होता है। जहां भी पार्लियामेंट्री सिस्टम हो, जैसे इंडिया के अंदर है या ब्रिटेन के अंदर है, तो वहाँ वास्तविक और सांकेतिक यानी कि रियल और एग्जीक्यूटिव में फ़र्क, रियल और सिंबॉलिक में फ़र्क होगा। इस, इसके अलावा ये जो मंत्रिमंडल है जो वास्तविक रूप में मुखिया है कार्यपालिका का, ये सामूहिक रूप से संसद के प्रति जिम्मेदार होता है। ये हम पढ़ लेंगे, क्योंकि हमारे संविधान के अंदर स्पष्ट कह रखा है कि भाई अनुच्छेद 74 के अंदर कि मंत्रिपरिषद जो है वो कलेक्टिवली रेस्पॉन्सिबल होगा पार्लियामेंट या संसद के प्रति। ठीक उसी तरह जैसे केंद्र में है उसी तरीके से राज्य के उस स्तर पर भी कार्यपालिका का नाममात्र का मुखिया राज्यपाल होता है, वास्तविक, जबकि वास्तविक अधिकार जो होते हैं वह किनके पास होते हैं? मुख्यमंत्री के नेतृत्व वाली मंत्री परिषद के पास होते हैं। तो हमने तुलनात्मक अध्ययन कर लिया ताकि क्लियर रहे हम जब इनके बारे में आगे राज्यपाल महोदय के बारे में पढ़ेंगे। अब देखिए, जैसे हमने पढ़ा कि भारत के अंदर, जैसे आपने पढ़ा कि राज्य विधानमंडल के अंदर उच्च सदन भी होता है, उस उच्च सदन को या अपर हाउस को कहा जाता है विधान परिषद। परंतु यह विधान परिषद भारत में केवल छह राज्यों तक ही सीमित है। वह छह और छह राज्य कौन कौन से हैं उनके नाम दे रखे हैं, जैसे मैं एक एक करके उनको दिखाता रहता हूँ। उत्तर प्रदेश के अंदर, तो ये हमारे उत्तर प्रदेश के अंदर है द्विसदनीय विधायिका। इसके बाद नंबर आ गया बिहार का, तो बिहार राज्य जो है इसके अंदर भी द्विसदनीय विधायिका है। इसके बाद नंबर दे रखा है महाराष्ट्र का, यहाँ पर देखिए महाराष्ट्र के अंदर भी, और फिर दे रखा है कर्नाटक के अंदर, ये देखिए कर्नाटक राज्य के अंदर भी आ गया। इसके अलावा अगला जो राज्य दे रखा है वह दे रखा है तेलंगाना, ये तेलंगाना, नीचे की तरफ देखते रहिए तेलंगाना आ गया। और फिर दे रखा है आंध्र प्रदेश, ये आंध्र प्रदेश। तो इस प्रकार से भारत में केवल यही छह ऐसे राज्य हैं जहां पर द्विसदनीय विधायिका है।